इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें Live History India.
झालावाड़ राजस्थान के दक्षिण पूर्व में स्थित एक ऐतिहासिक शहर है। मध्य प्रदेश की सीमा के पास स्थित इस भूमि का इतिहास मालवा से जुड़ा हुआ है। एक समय ये झाला परिवार की रियासत हुआ करता था, जिससे इसका नाम झालावाड़ पड़ा। आइए जानते हैं झालावाड़ रियासत की कहानी।
झालावाड़ राजस्थान के सबसे रिमोट ज़िलों में से एक है। तीन तरफ से वो मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है और you know झालावाड़ का नाम आता है क्योंकि जो वसुंधरा राजे सिंधिया है उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी यहीं पर है। और झालावाड़ का की सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो राजस्थान में रियासतें थी जैसे जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, अलवर और काफ़ी ऐसी जो बूंदी, काफ़ी ऐसी रियासतें थी, उनमें से झालावाड़ जो है वो सबसे यंग, सबसे नई जो रियासत हम उसे कह सकते हैं। झालावाड़ का इतिहास समझने के लिए हमें इसका जियोग्राफिक लोकेशन और स्ट्रेटेजिक लोकेशन इस समझना पड़ेगा। अगर आप झालावाड़ को देखें तो वो मालवा प्लेटो में आता है, वो एक्चुअली राजस्थान का हिस्सा नहीं है। उस समय यू नो मालवा जो प्लेटो है वो व्यापार और ट्रेड, कॉमर्स, कल्चर का एक केंद्र हुआ करता था। उस समय में यहाँ पर परमार राजाओं का राज हुआ करता था। सारा जो व्यापार है जो यहाँ से जो उज्जैन या रतलाम या you know ये जो ये जो सारा क्षेत्र है जो उत्तर की तरफ राजस्थान में जाता था वो इसी रूट से, because you know ये जो क्षेत्र है यहाँ पे बड़े पहाड़ नहीं है, यहाँ पे जंगल है, यहाँ पे नदियाँ हैं, यहाँ पे जो छोटे-छोटे नैरो पासेस हैं। तो ऐसे ही you know जैसे अगर आप देखें तो मालवा के जंगलों में से जो कैरावन्स, ट्रेड रूट और जो फौजें हैं वो उत्तर की तरफ निकलती थी। फिर ये झालावाड़ और जो गगरो का किला है वो आता था, झालरा झालरा पाटन, उसके आगे था कोटा और कोटा के आगे बूंदी और फिर बूंदी के आगे फिर आप अजमेर और उत्तर के जो ग्रेट शहर हुआ करते थे, तो ये सब थे। तो इसी की वजह से जो मालवा से उत्तर की तरफ झालावाड़ और गागरोन, जो गागरोन का किला उसके पास है, वो एक पहला स्टॉप हम बोल सकते हैं। इसी इसी की वजह से इसका महत्व था। जो हिस्टोरियन है फेमस सर अलेक्जेंडर कनिंगहैम, और उन्होंने काफ़ी यहाँ पे रिसर्च किया और उन्हें आज भी जो झालावाड़ और झालरा पाटन करके जो गाँव है वहाँ पर वहाँ पर उन्हें काफ़ी आज भी लोगों को पुरानी मूर्तियाँ मिलती हैं, सूर्यदेव की मूर्तियाँ, जो खजुराहो हैं वैसी एरोटिक मूर्तियाँ, जैन मंदिरों की मूर्तियाँ। तो उसकी वजह से इतिहासकारों का मानना है कि ये प्राचीन समय की चंद्रावती नगरी थी और यहाँ पे परमार राजाओं का राज था जो समय के साथ, आक्रमणों के साथ खत्म हो गया। और अनफॉर्चुनेटली आज you know ये जो मूर्तियाँ और थोड़े से अवशेष जो मिलते हैं उसके अलावा यहाँ पर उसका उसे कोई और कुछ बचा नहीं है। बारहवीं शताब्दी में यहाँ के एक चौहान राजा हुआ करते थे जिनका नाम था बीजल देव, और यहाँ पर उन्होंने एक किला बनाया जिसका नाम है गागरों का किला, जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में से एक है। ये किला काफ़ी स्पेक्टेकुलर है बिकॉज़ ये दो नदियों के संगम पर बना हुआ है और अगर आप जाएँ वहाँ पर तो एक स्पेक्टेकुलर जल दुर्ग उसे आ, माना जाता है और राजस्थान के किलों में से ये एक डेफिनेटली सबसे स्पेशल किलों में से एक है। तो ये गागरों का जो किला है वो जो ट्रेड रूट है जो मालवा से उत्तर राजस्थान पर जाते थे जो ट्रेड रूट उसे डोमिनेट किया करता था और इसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्ट्रेटेजिक लोकेशन था। ये कीची चौहान राजाओं की राजधानी हुआ करती थी। अराउंड 1423 में जो मालवा के सुल्तान थे, जो मांडू से राज करते थे, उन्होंने एक बहुत बड़ी फौज लेकर यहाँ पर आक्रमण किया था और फिर यहाँ पर एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई थी। जैसे चित्तौड़ में, जैसे जैसलमेर में, जैसे बाकी के किलों में जौहर होता है, यहाँ पे एक बड़ा बड़ा जौहर हुआ था और एक जगह है गागरों के किले के अंदर जिसे जौहर कुंड कहा जाता है। इनफैक्ट यहाँ पर योद्धा जो वीर गति को प्राप्त हुए उनके उनकी समाधि है और यहाँ पर उनकी पूजा की जाती है। और फिर बाद में जो कीची चौहान है वो बाद में जो मध्य प्रदेश है वो वहाँ पर उन्होंने अपने राज्य बनाए, जिसमें से मोस्ट प्रोमिनेंट था राघोगढ़। आई मीन जो वरिष्ठ कांग्रेस नेता है दिग्विजय सिंह, तो वो कीची चौहान राजाओं के वंशज हैं। बाद में जो मालवा के सुल्तान हैं उनके बाद इसके पास में ही चित्तौड़ का किला है इसके दक्षिण में, तो यहाँ पर चित्तौड़ के महाराणाओं का इस ये पूरे क्षेत्र में इनफैक्ट you know Bundi हो, कोटा हो, ये पूरा जो क्षेत्र है वो महाराणा मेवाड़ के महाराणा है उनके कंट्रोल में आया था। और फिर बाद में जब अकबर ने एक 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 करके जब राजस्थान के सारे राज्य कैप्चर किए तो उस समय गागरों का किला भी मुगलों के कंट्रोल में आया। और इनफैक्ट एक पेंटिंग भी है जो अकबरनामा है उसमें कि जो दिखाता है कि अकबर गागरों का किला कैप्चर करते समय।
और उसके बाद मुगलों ने ये जो किला है वो जो कोटा के जो राज परिवार है उसे दे दिया। कोटा का जो राज परिवार है वो हाड़ा चौहान था, वो बूंदी राज्य है उसी में से बंटवारा होकर एक स्वतंत्र राज बना था और वो ये पूरे क्षेत्र पर राज करते थे और मुगल कोर्ट में उनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान हुआ करता था। सन 1707 में जब मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हुआ तब मालवा एक बहुत महत्वपूर्ण बेस बना मराठों का। You know जो सिंधियास थे वो उज्जैन में थे, होलकर्स थे वो महेश्वर में थे, पवार्स थे वो धार में थे। तो क्या हुआ उस समय जो कोटा का जो राज था उसके हेरिडिटरी प्राइम मिनिस्टर्स थे एक झाला परिवार करके और you know पीढ़ी दर पीढ़ी वो you know कोटा के महाराव के प्राइम मिनिस्टर्स थे और उनके लिए राज चलाते थे। अराउंड 1771 में जालिम सिंह झाला करके व्यक्ति थे, वो कोटा के प्राइम मिनिस्टर बने और धीरे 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 उन्होंने अपनी ताकत इतनी बढ़ाई कि जो कोटा के राजा थे वो पपेट थे, उन, उनका उनका कोई नहीं सुनता था। महल में you know वो सिर्फ एक रबर स्टैंप या सेरेमोनियल फिगर हेड की तरह थे और सारा राज था वो जालिम सिंह झाला चलाते थे। तो जालिम सिंह बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे और उन्होंने ये जो राज था वो बहुत अच्छी तरह संभाला, पर उन्होंने you know उनका कंट्रोल, उनका सर्वेलेंस, you know पुलिस उनके अंडर थी, आर्मी उनके अंडर थी, जासूस उनके अंडर थे, सारा एडमिनिस्ट्रेशन उनके अंडर था। And he was a kind of, हम बोल सकते हैं मिकावेली भी बोल सकते हैं उनको और बिस्मार्क भी बोल सकते हैं। तो आई थिंक कि जो लेट uh, 18वीं की शताब्दी के सबसे इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स में से एक थे Zalim Singh. Unfortunately you know Bharat में you know हम जानते हैं अहिल्याबाई होलकर, महादजी सिंधिया, दौलतराव सिंधिया, पर जालिम सिंह के बारे में लोग इतना नहीं जानते हैं। बट वो बहुत जो सेंट्रल इंडिया का इतिहास है उसमें उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया। मराठों के साथ वो नेगोशिएट करते थे और you know उन, उन्होंने होलकर के साथ एक ट्रीटी की थी कि ओके आपकी जो ये जो एरिया है झालावाड़ का वो मैं आपके लिए संभालूंगा और आपको इतना इतना मैं पेमेंट करूंगा। और इनफैक्ट वो इतना अच्छे अच्छे से राज चलाते थे कि जो वहाँ का जो पेमेंट है, जो जो झालावाड़ से जो जालिम सिंह से जो पेमेंट होलकरों को जाता था, उसी से you know I mean that was one of the biggest source of revenue Holkar राज परिवार के लिए। तो सन 1818 में अंग्रेज आ गए और you know कोटा ने अंग्रेज़ों के साथ ट्रीटी साइन किया, पर जालिम सिंह की जो पावर थी वो वैसे ही बरकरार रही। और फिर you know लोगों में जो को, कोटा राज परिवार है, कोटा के जो महाराव है, उनको you know वो बहुत कोशिश कर रहे थे कि you know किसी तरह से जालिम सिंह को you know हटाया जाए सत्ता से। अंग्रेज़ अपनी कोशिश कर रहे थे कि you know और फिर बाद में जो जालिम सिंह के डिसेंडेंट्स थे, पर उन्होंने एक बिल्कुल कोटा पर अपना स्ट्रॉन्ग कब्जा जमा लिया था। तब एक negotiation you know I mean जब जालिम सिंह और अंग्रेज़ और ये कोटा का नेगोशिएशन जब चल रहा था तो you know उन्होंने कहा कि you know हम सत्ता छोड़ देंगे, पर आप ऐसा कीजिए, जो ये जो कोटा जो राज्य है जिस पर you know हमने ये किया है, कंट्रोल किया है और एडमिनिस्टर किया है, उसका एक टुकड़ा हमें अपना राज करके दे दीजिए और हमें प्राइम मिनिस्टर से एक अपने टुकड़े का राजा बना दीजिए। फाइनली 1838 में अंग्रेज़ों ने एक डिसीजन लिया कि जो कोटा राज्य है उसका एक तिहाई हिस्सा 33 परसेंट हम जालिम सिंह के वंशजों को दे देंगे और मदन सिंह को पहला राणा बना बनाया गया। जालिम सिंह का परिवार था और यहाँ का जो राज परिवार था उसका नाम झाला था, इसी से इस एरिया का नाम झालावाड़ पड़ा, जिसका नाम है झालाओं का राज्य। इनफैक्ट अभी अगर आप 1838 देखें तो ये ऑलमोस्ट जो राजस्थान की आखिरी बनने वाली रियासतों में से एक थी। यहाँ के जो जालिम सिंह के वंशज यहाँ पर राज करने लगे। 1840s में यहाँ पर गढ़ पैलेस बनाया गया जो आज सरकार के कंट्रोल में है। गढ़ पैलेस का एक बहुत इंटरेस्टिंग महत्व है कि यहाँ इसके अंदर बहुत खूबसूरत पेंटिंग्स बनाई गई है और बिकॉज ये बहुत बाकी जैसे बूंदी हो या चित्तौड़ हो, बहुत पुराना ये नहीं है, तो एक एक यूनिक ओल्ड पुराना और नए का एक कॉम्बिनेशन हमें नज़र आता है। झालावाड़ में हमें एक और रेफरेंस मिलता है कि अठारह में जब गदर हुआ और जब यहाँ पे काफ़ी विद्रोह हुआ तो तात्या तोपे एक फौज लेकर झालावाड़ आए थे, पर उस समय के जो राणा थे उन्होंने झालावाड़ के दरवाजे बंद कर दिए थे और तात्या तोपे को वापस you know जो मध्य प्रदेश के जंगलों में वापस जाना पड़ा था। ये हमें संदर्भ मिलता है। बाद में you know even though Jhalawar एक सेपरेट राज्य बन गया था, फिर भी यहाँ पर इंट्रीग्स और you know कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर चलता रहा। और फाइनली 1896 में अंग्रेज़ों ने एक डिसीजन लिया कि झालावाड़ को फिर से काट के एक छोटा सा सेक्शन झालावाड़ रखेंगे और बाकी का बड़ा सेक्शन कोटा को वापस लौटा देंगे। तो फिर से you know झालावाड़ को तोड़ा गया और एक सेक्शन कोटा को लौटाया गया। उसके बाद यहाँ पर सर भवानी सिंह यहाँ के राणा बने और उनके समय में यहाँ पर झालावाड़ का बहुत ही ज़्यादा प्रोग्रेस हुआ।
Now sir Bhawani Singh दुनिया घूमे हुए थे, एक बहुत ही एजुकेटेड मॉडर्न इंसान थे। उनकी ये इच्छा थी कि you know मेरा ये जो छोटा सा राज्य है 800 स्क्वायर माइल जो का जो सेंट्रल इंडिया के जंगलों में है तो वो एक मॉडर्न प्रोग्रेसिव राज बने। वो चाहते थे कि उनकी प्रजा देखे कि लंदन पेरिस में क्या हो रहा है। तो उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बिल्डिंग का निर्माण किया जिसे भवानी नाट्यशाला कहा जाता है। गढ़ पैलेस के बिल्कुल पीछे स्थित है। और आई थिंक इंडिया की सबसे यूनिक बिल्डिंग्स में से एक है बिकॉज़ जैसे हम लंदन और पेरिस में ओपेरा हाउसेस देखते हैं वैसे ही एक ओपेरा हाउस का की पद्धति का एक बड़ा थिएटर उन्होंने इस उस समय के गांव में बनाया। और उस समय you know रेफरेंसेस मिलते हैं कि शेक्सपियर के नाटक यहाँ हुआ करते थे, कालिदास के नाटक यहाँ हुआ करते थे, इंग्लैंड से बड़े-बड़े थिएटर एक्टर्स यहाँ पर परफॉर्म करने के लिए आते थे। आई थिंक ये झालावाड़ की सबसे इंटरेस्टिंग बिल्डिंग है भवानी नाट्यशाला। और उसके अलावा उन्होंने दुनिया भर की किताबें लाई, you know Napoleon Bonaparte की किताबें, art, you know European art, architecture, philosophy, तो ये दुनिया भर की you know बहुत इंटरेस्टिंग किताबें उन्होंने लाकर यहाँ पर जो भवानी लाइब्रेरी है वो बनाई, ताकि अपनी प्रजा को, अपने गांव के लोगों लोग जान सके कि दुनिया में क्या हो रहा है। तो एक बहुत ही कमेंडेबल इनिशिएटिव था। उसके बाद 1947 में जो झालावाड़ है वो राजस्थान का हिस्सा बना और बहुत समय तक एक बहुत पिछड़ा हुआ एरिया था, यहाँ ज़्यादा कोई आता नहीं था। फॉर्चुनेटली पिछले पंद्रह बीस सालों में वसुंधरा राजे सिंधिया यहाँ से you know उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी इसी एरिया में होने के कारण यहाँ पर काफ़ी विकास हुआ है और अब लोग आना शुरू हुए हैं। और आई थिंक अभी you know जो झालावाड़ का जो जैसे एक गौरवशाली इतिहास है उसका फ्यूचर भी हमें काफ़ी ब्राइट लगता है।